क्वेश्चन चौबीस में एक p-n junction दिया है, वो चेंज इन टेम्परेचर में heating की वजह से क्या क्या इफेक्ट आ रहे हैं उसको पढ़ना है। तो एक p-n junction देखते हैं बच्चों, आप समझते हैं यहाँ पे एक नी वोल्टेज आ जाता है, उसके बाद ये बढ़ना शुरू करता है करंट I और we characteristics. Dynamic resistance की अगर बात करेंगे तो हो जाता है डेल्टा ऑफ we और डेल्टा ऑफ आई। किसी जंक्शन में टेम्परेचर वगैरह चेंज करने से इस जंक्शन की प्रॉपर्टीज में भी चेंज आता है। और अगर अपन कंडक्टर के बारे में जैसा बोलते थे कि रेजिस्टेंस बच्चों बढ़ जाएगा अगर टेम्परेचर भी बढ़ेगा, लेकिन सेमीकंडक्टर में थोड़ा सा पिक्यूलियर नेचर दिखता है, ठीक। यहाँ पर रेजिस्टेंस बढ़ेगा अगर आपने टेम्परेचर कम किया, ठीक है, बिल्कुल रिवर्स चला जाता है ये। और ऐसा भी बोल सकते हो कि कम हो जाएगा अगर टेम्परेचर आपने बढ़ाया। इसका मतलब है कि ये फॉरवर्ड में भी इफेक्ट डालेगा और बैकवर्ड में भी, तो अफेक्ट करता है ये overall nature V I characteristics का। और पहला ही ऑप्शन सही जा रहा है बच्चों। और does not affect the resistance बिल्कुल गलत बात है, ये सिर्फ फॉरवर्ड में करेगा या सिर्फ रिवर्स में करेगा ऐसा नहीं कहेंगे, हम कहेंगे overall characteristics P N junction की चेंज होती हैं, because यहाँ डायनामिक रेजिस्टेंस होता है बच्चों। ये जंक्शन पे डिप्लीशन लेयर की वजह से एक डायनामिक रेजिस्टेंस आता है। आप देख सकते हो यहाँ पे डेल्टा के टर्म्स हैं, ग्राफ वगैरह बनेंगे तो इस तरह की बातें होती हैं। थ्योरेटिकली अपन बोल सकते हैं कि टेम्परेचर में चेंज करेंगे heating की वजह से तो पूरा diode काम करना चेंज करेगा, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं।